तो अभी तक हम लोगों ने वन स्टेप डिफ्यूज़न पढ़ा या वन स्टेप एफ्यूजन पढ़ा। लोग कंटेनर में गैसेस रखे हुए थे और होल से बाहर डिफ्यूज़ या एफ्यूज़ हो रहा था, उसका न्यूमेरिकल करना सीखा। लेकिन यदि आपका एफ्यूजन या डिफ्यूजन एक स्टेप में नहीं बल्कि एक से ज़्यादा स्टेप में हो रहा है, मतलब एक कंटेनर से डिफ्यूज होकर दूसरे कंटेनर में गया, फिर दूसरे से तीसरे में गया, तीसरे से चौथे में गया, चौथे से पाँचवें में गया, इस तरह से बहुत सारे स्टेप्स हो रहे हैं, तो उसके न्यूमेरिकल हम लोग कैसे करेंगे, रेट को कैसे कंपेयर करेंगे, तो ये आज हम लोग पढ़ने वाले हैं effusion in more than one steps. देखो ये कहाँ पर इस्तेमाल होता है। मान लो कि दो आइसोटोप है, एक ही गैस के दो आइसोटोप है, मान लो कि H2 है और D2 है, ड्यूटेरियम है और हाइड्रोजन है। तो ड्यूटेरियम भारी होता है और H2 जो है वो हल्का होता है। ड्यूटेरियम का मोलर मास ज़्यादा है और H2 का मोलर मास कम है। तो rate of diffusion under similar condition की अगर हम बात करें तो H2 gas का क्या होगा, ज़्यादा होगा। लास्ट क्लास में पढ़े थे, जो हल्का गैस होता है उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन ज़्यादा होता है और जो भारी गैस होता है उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन स्लो होता है। तो H2 gas जो है थोड़ा फास्ट भागेगा। तो मान लो कि H2 और D2 दोनों ही हम लोगों ने एक कंटेनर में लिया था, दोनों गैस का मिक्सचर था। अब वो दोनों ही गैस डिफ्यूज करके दूसरे कंटेनर में गया, फिर वहाँ से फिर तीसरे में गया, तीसरे से चौथे में गया, चौथे से पांचवें में गया, इस तरह से बहुत सारे स्टेप्स में डिफ्यूज होते हुए वो जो दोनों गैस से आगे बढ़ रहे हैं। तो आप ये सोच सकते हैं कि लास्ट वाला कंटेनर में किस गैस का नंबर ऑफ मोल ज़्यादा होगा जो कि फास्ट ट्रेवल करेगा, यानी H2 gas diffuse fast करेगा तो लास्ट वाला कंटेनर में उसका जो नंबर ऑफ मोल है वो ज़्यादा होगा और जो गैस भारी है उसका रेट ऑफ डिफ्यूजन स्लो होगा। तो उस भारी गैस का यानी D2 gas, deuterium जिसको हम कह रहे हैं, उसके रिस्पेक्ट में H2 के रिस्पेक्ट में number of mole D2 का कम होगा। यानी बेसिकली जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे डिफ्यूजन के बाद इन स्टेप में कह लो, वहां पर हल्का गैस का अमाउंट ज़्यादा होगा और भारी गैस का अमाउंट कम होगा। यानी बेसिकली दो आइसोटोप्स जो हैं एक दूसरे के रिस्पेक्ट में एक ज़्यादा दूसरा कम होते जा रहा है, यानी एक एनरिच होते जा रहा है और दूसरा पुअर होते जा रहा है। इसको कहते हैं एनरिचमेंट भी कहते हैं, एनरिचमेंट ऑफ आइसोटोप। एनरिचमेंट का मतलब एक आइसोटोप के रिस्पेक्ट में दूसरा आइसोटोप का अमाउंट ज़्यादा होना। तो इसी का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, more than one effusion steps करते हैं और एक आइसोटोप का मात्रा ज़्यादा कर लेते हैं और दूसरे का कम हो जाता है। तो वही आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, effusion in more than one steps. ये कहाँ पर क्वेश्चन पूछता है, तो मैं बहुत ही क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि ये क्वेश्चन जो आपसे पूछेगा वो सिर्फ एडवांस में पूछेगा, JEE एडवांस में, ओनली इन JEE एडवांस।
यानी NEET का जो प्रिपरेशन कर रहे हैं इस टॉपिक को आप छोड़ सकते हैं, या JEE मेंस में भी ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछता तो भी आप छोड़ सकते हैं। लेकिन स्पेसिफिकली जो एडवांस का तैयारी करना ही चाह रहे हैं, जो एडवांस का एग्जाम देने वाले हैं, उनके लिए तो ये मस्ट है, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है। चलो भाई शुरू करते हैं, एकदम बेसिक से एक एक स्टेप लेकर के चलते हैं। मान लो दो गैस है, जैसे हम लोग कर रहे थे, एक गैस गैस वन है, दूसरा गैस गैस टू है। एक का number of mole N one है, दूसरे का number of mole N two है। एक कंटेनर में दोनों गैस था और एक बार डिफ्यूजन हुआ, एक ही बार, इधर तुम भूल जाओ, एक ही बार डिफ्यूजन हुआ, गैस वन भी डिफ्यूज किया, गैस टू भी डिफ्यूज किया, और गैस वन डिफ्यूज होकर के दूसरे कंटेनर में जो गया उसको हमने एन वन डैश कहा, और दूसरा वाला गैस जो डिफ्यूज होकर गया उसको एन टू डैश कहा। तो एक स्टेप तो हम लोग पढ़ते ही पढ़ते थे, क्या लिखते थे? रेट का रेशियो। पहले स्टेप में रेट का रेशियो, ध्यान से देखोगे, पहले स्टेप में रेट का ratio R two upon R one, first step किसके बराबर सिखाया था? रेट का रेशियो नंबर ऑफ मोल जो डिफ्यूज होकर बाहर चला गया उसके रेशियो के बराबर होगा। तो number of mole gas one का डिफ्यूज किया एन वन डैश और गैस टू का डिफ्यूज किया एन टू डैश, तो R two upon R one जो हुआ नंबर ऑफ मोल गैस का डिफ्यूज होकर बाहर जो चला गया उसके रेशियो के बराबर होगा। फिर ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन लगाते हैं, क्या भाई? ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन के अनुसार ये था R two upon R one equal to P two upon P one और M one upon M two का स्क्वायर रूट यानी पावर हाफ। लेकिन हमने ये भी कहा था कि प्रेशर का रेशियो नंबर ऑफ मोल का रेशियो दोनों बराबर होता है, यानी P two upon P one वो नंबर ऑफ मोल का ratio N two upon N one के बराबर होगा। ये N two upon N one क्या है? नंबर ऑफ मोल है, नंबर ऑफ मोल का रेशियो है, है कि नहीं, दोनों गैस का। किस कंटेनर में? पहला वाला कंटेनर में। प्रेशर कौन अप्लाई करेगा? जो कि कंटेनर में गैस मौजूद था, तो गैस टू एन टू था और ये एन वन, जैसे लिखते थे बिल्कुल वैसे ही लिखे। पहला स्टेप तो बिल्कुल हम लोग जैसे लिखते थे वैसे, ये सीख चुके, सीख चुके हैं। दूसरा स्टेप की बात करते हैं, यानी यहां से एक और स्टेप हुआ, मतलब ये जो गैस आपका वन और टू जिसका नंबर ऑफ मोल यहां पहुंच चुका है, एक और स्टेप और डिफ्यूज किया, कोई बात नहीं, एक स्टेप और कर लेते हैं भाई। अब यहां पर मान लो कि ये यहां से यहां एक स्टेप और है, जिसको इसके रिस्पेक्ट में देखें तो दूसरा स्टेप है, इसके रिस्पेक्ट में देखें तो पहला ही तो स्टेप होगा। तो सेकेंड स्टेप का रेट लिखते हैं क्या भाई, तो R two upon R one second step. तो रेट का रेशियो क्या, जो नंबर ऑफ मोल गैस का बाहर चला गया उसके रेशियो के बराबर। तो दूसरे कंटेनर से तीसरे कंटेनर में डिफ्यूज होकर के गया उसका रेशियो क्या, N two double dash N one double dash. तो N two double dash N one double dash के रेशियो के बराबर हो गया। ये हम लोग पढ़ चुके हैं, यही यहाँ पर भी अप्लाई किया, यही यहाँ पर भी अप्लाई किया।
अब तुमको पता है ग्राम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन से फिर लगा दिया P two upon P one, तो प्रेशर का रेशियो किसके बराबर, नंबर ऑफ मोल के रेशियो के बराबर। दूसरे कंटेनर में नंबर ऑफ मोल का रेशियो जहां से डिफ्यूजन होकर तीसरे में गया, तो दूसरे कंटेनर में प्रेशर का रेशियो दूसरे कंटेनर में जो मोल का रेशियो है उसके बराबर होगा, यानी N two dash divide by N one dash, है कि नहीं। और फिर कर दिया M one upon M two का स्क्वायर रूट यानी पावर हाफ। अब ये N two dash upon N one dash का वैल्यू यहां से N two upon N one के रिस्पेक्ट में ये वाला वैल्यू यहां से हमने यहां पर पुट कर दिया। बात समझ में आ रही है? इस वैल्यू को यहां से उठा करके यहां पर पुट कर दिया। कुछ बात समझ में आ रही है? तो यहां से यहां पर इस वैल्यू को उठा करके पुट करेंगे, इस पूरे वैल्यू को यहां से यहां पर उठा के करेंगे और सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा N two upon N one and M one upon M two का पावर वन। वन को हम क्या लिख सकते हैं, two upon two, two upon two रख देंगे, है कि नहीं। इसी तरह से अगर मैं आपको फिर से समझाऊं तो देखो बेसिकली ऐसे कर रहे हैं, अपने से भी ट्राई कर सकते हो, ये जो डेरिवेशन हमने किया है खुद से भी ट्राई कर सकते हो, ये बहुत डिफिकल्ट नहीं है। ये भाई साहब N two dash upon N one dash का वैल्यू ये जो आया है कि नहीं, इस वैल्यू को यहाँ पर N two dash upon N one dash इसी पूरे वैल्यू को इस वैल्यू के जगह पर पुट कर दिया। तो N two dash upon N one dash को इसके जगह पर पुट करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो ये जो लिखा है वही आ जाएगा N two upon N one M one upon M two का पावर टू अपॉन टू। यानी इसी तरह से हम स्टेप को बढ़ाते जाए, जैसे तीसरा स्टेप में दूसरे कंटेनर से तीसरे कंटेनर में जाएगा तो रेट का रेशियो क्या, R two upon R one, कौन सा स्टेप, थर्ड स्टेप, ये स्टेप बता रहा है, ये किसके बराबर, थर्ड स्टेप में जो गैस निकल करके बाहर चला गया, तो थर्ड स्टेप में जो गैस निकल के बाहर गया वो ये वाला है। ये तीसरे स्टेप की बात करें, थर्ड स्टेप, पहला वाला एन वन ट्रिपल डैश, दूसरा वाला एन टू ट्रिपल डैश, यानी कि रेट का रेशियो जो होगा, रेट का रेशियो जो होगा नंबर ऑफ मोल जो डिफ्यूज होकर बाहर चला गया उसके रेशियो के बराबर होगा। ये तो सिखा रहे हैं, हर बार यही कर रहे हैं। और क्या भाई, अब फिर इसी को अगर सिमेट्रिकल वे में देखें और पुट करते जाएं तो अब हमारे पास तीसरे स्टेप का जो फार्मूला आने वाला है रेट का रेशियो का, वो आ जाएगा N two upon N one M one upon M two का पावर थ्री अपॉन टू। देखो भाई, पहले स्टेप में N two upon N one M one upon M two का पावर एक बटा दो, दूसरे स्टेप में बिल्कुल symmetrical formula M one upon M two का पावर टू अपॉन टू, और तीसरे स्टेप में M one upon M two का पावर तीन बटा दो। तो चौथे स्टेप में क्या हो जाएगा, चार बटा दो, पांचवें स्टेप में क्या होगा, पांच बटा दो, छठे स्टेप में क्या होगा, छह बटा दो, दसवें स्टेप में क्या होगा, दस बटा दो। यानी इसी तरह से एनथ स्टेप की अगर हम बात करें, एनथ स्टेप में अगर कोई गैस निकल करके डिफ्यूज होकर बाहर जा रहा है तो उस केस में रेट का रेशियो कौन सा स्टेप, एनथ स्टेप में क्या हो जाएगा, जो बाहर चला गया number of mole nth step में, गैस का उसके रेशियो के बराबर, यानी number of mole second gas का एनथ स्टेप वाला जो बाहर गया, नंबर ऑफ मोल पहले गैस का एनथ स्टेप में जो बाहर गया उसके रेशियो के बराबर होगा। अगर ये पाँचवें स्टेप की बात करें तो पांचवा स्टेप, छठे की बात करें तो छठा, सातवें की बात करें सातवां, यानी दसवें की बात करें तो दसवां स्टेप का नंबर ऑफ मोल जो बाहर चला गया उसके रेशियो के बराबर होगा। और इसके अनुसार अगर देखें तो N two upon N one और M one upon M two का पावर, चौथा स्टेप तो चार बटा दो, पांचवा स्टेप तो पांच बटा दो, बारहवां स्टेप तो बारह बटा दो, एनथ स्टेप तो N upon two, nth step तो एन अपॉन टू। यानी आपके पास एक फार्मूला आ गया। क्वेश्चन में अगर पूछे कि पांचवें स्टेप में नंबर ऑफ मोल गैसेस का जो बाहर डिफ्यूज होकर जा रहा है उसका रेशियो क्या होगा, तो N two upon N one. Rate का रेशियो कहे पांचवें स्टेप में, या नंबर ऑफ मोल डिफ्यूज होकर बाहर चला गया पांचवें स्टेप में, दोनों बात क्या होगी, सेम होगी। तो फार्मूला क्या हो गया, N two upon N one, M one upon M two का पावर पांच बटा दो। ये एन क्या है, नंबर ऑफ स्टेप्स है। दसवें की बात करें तो दस बटा दो, ग्यारहवें की बात करें तो ग्यारह बटा दो। यानी ये एक स्टैंडर्ड फार्मूला हो गया और इस फार्मूला को आपको याद कर लेना है बच्चे, याद कर लो, remember it, you have to remember it. इसी फार्मूला से आपका सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। यानी अगर बीच के स्टेप्स आप भूल भी गए और ये स्टेप्स आप एग्जाम में जा करके डिराइव थोड़ी करने लगेंगे, बहुत टाइम लगेगा। यानी ये जो फाइनल फार्मूला ऐसे क्वेश्चन एनथ स्टेप्स के लिए लिख दिया, उस फार्मूले को आपको याद कर लेना, इसी से सारा न्यूमेरिकल तुम्हारा सॉल्व हो जाएगा। जहां पर डिफाइन भी कर दिया इस फार्मूले में किया है R two upon R one nth, मतलब एनथ स्टेप में जो रेट ऑफ डिफ्यूजन का रेशियो होगा वो है N two upon N one, nth step वाला नंबर ऑफ मोल का रेशियो जो डिफ्यूज होकर बाहर चला गया, तो रेट का रेशियो और ये रेशियो दोनों बराबर होगा, है कि नहीं। ये क्या है N two upon N one, क्या ये मोल का रेशियो है गैसेस का, किस कंटेनर में, पहले कंटेनर में, पहला वेसल में नंबर ऑफ मोल का जो रेशियो लिया था वो है। और ये M one upon M two, M one क्या, एम टू क्या, ये मोलर मास है, ये पहले गैस का, ये दूसरे गैस का, और इसका पावर एन अपॉन टू। ये एन क्या है, सब देखो यहाँ पर डिफाइन किया, एन है नंबर ऑफ स्टेप्स, पांचवा स्टेप तो यहाँ पांच, छठा तो छः। तो इस फार्मूला से आप इस तरह के न्यूमेरिकल को बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हैं। इसको नोट कीजिए और उस फार्मूले को एकदम कंठस्थ दो बार लिख करके, तीन बार लिख करके याद कर लेना है। और जो टर्म्स है यहाँ हमने लिखा है, उन टर्म्स को आपको नहीं भूलना है। तो चलो ये जो मोर देन वन स्टेप्स वाला डिफ्यूजन वाला क्वेश्चन जो होता है उसको हम लोग एक न्यूमेरिकल से समझते हैं। कहता है calculate number of effusion steps required to convert a mixture of H two and O two from two forty is to sixteen hundred mass ratio to three thousand seventy two is to twenty mass ratio. मतलब शुरुआत का दो गैस है भाई, कौन कौन गैस है, एच टू और ओ टू है। पहले कंटेनर में मास का रेशियो दिया हुआ, इस बार मोल का रेशियो नहीं दिया, मास का रेशियो दिया, कोई बात नहीं, हमें तो मोल का रेशियो चाहिए। तो मास के रेशियो से मोल का रेशियो कैसे कैलकुलेट करोगे?
मोलर मास से डिवाइड कर देंगे, जो मॉलिक्यूल है उसके मोलर मास से डिवाइड करेंगे तो मास से मोल मिल जाएगा, मोल का रेशियो मिल जाएगा। पहले ये काम करना पड़ेगा। तो ये इनिशियल मास का रेशियो दिया तो इनिशियल मोल का रेशियो मिल जाएगा। और ये फाइनली यानी एनथ स्टेप, कितने स्टेप्स हैं, एनथ स्टेप, वही एन कैलकुलेट करना है, कितने स्टेप्स में ये पॉसिबल होगा जबकि मास का रेशियो उतना से इतना हो जाएगा। तो यहाँ पर भी फाइनल मास का रेशियो एनथ स्टेप वाला आपको लिखना पड़ेगा। तो उसी फार्मूले में इसको फिट करना है। देखोगे सब ध्यान से, रेट किसकी बात कर रहा है, एच टू की बात कर रहा है, तो लिखा रेट एच टू का, और रेट कौन सा, ओ टू का, किस स्टेप के लिए, एनथ स्टेप के लिए, यही तो नहीं पता। इसके लिए क्या फार्मूला लिखा था, एनथ स्टेप में नंबर ऑफ मोल का जो रेशियो हो जाएगा दोनों गैस का, यानी नंबर ऑफ मोल का रेशियो फाइनल एच टू का, किस स्टेप में, एनथ स्टेप में, एनथ स्टेप में नंबर ऑफ मोल किसका, ओ टू का, किस स्टेप में, एनथ स्टेप में। यही आपका एन का वैल्यू एनथ स्टेप में एन का वैल्यू कैलकुलेट करना कितने स्टेप के बाद, वही फार्मूला लगा रहे। It equal to क्या, शुरुआत में पहले कंटेनर में पहले वेसल में यानी शुरुआत में जितना मोल का रेशियो आपके पास दिया हुआ था, कौन सा गैस है, गैस ही लिख लेते हैं ना, एच टू है, और कौन सा गैस है, ओ टू है, यानी basically N two upon N one वैसे ही लिख रहे हैं। और क्या फार्मूला था, मोलर मास, मोलर मास ऊपर में किसका, ओ टू का, नीचे मोलर मास किसका, एच टू का, और इसका पावर क्या, एन अपॉन टू। ये एन क्या है, यही नंबर ऑफ स्टेप्स है, यही निकालना है, इस एन का वैल्यू निकालना है। इस फार्मूले में वैल्यू को पुट करो, आंसर आ जाएगा। थोड़ा दिमाग लगाना है कि मास का रेशियो दिया, लेकिन हमें यहाँ पर मोल का रेशियो लिखना है। कोई बात नहीं भाई, मोलर मास से डिवाइड कर देंगे यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। अगर इंटेलिजेंट बच्चे हो तो तुरंत पकड़ लोगे। मोलर मास से यहाँ डिवाइड करेंगे, यहाँ डिवाइड करेंगे तो molar mass, molar mass, molar mass, molar mass क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा। यानी बेसिकली मास का रेशियो ही मास का रेशियो ही आ जाएगा फाइनली। कैसे भाई, यहाँ से देखो, नंबर ऑफ मोल एच टू और ओ टू का चाहिए तो हमारे पास मास का रेशियो दिया फाइनली कितना, three zero seven two, three zero seven two बटा मास का रेशियो पहले लिख लेते हैं, ओ टू का बीस है कि नहीं, लेकिन हमें किसका रेशियो चाहिए, हमें मोल का रेशियो चाहिए, तो इसको डिवाइड कर देंगे। मास था मोलर मास एच टू का दो डिवाइड कर दिया, ओ टू का मास फाइनली हो गया बीस ग्राम, ग्राम के हिसाब से ले लो, और इसको डिवाइड कर दिया, ओ टू का मोलर मास कितना होता है थर्टी टू, यानी basically mass upon molar mass, mass upon molar mass, तो मोल का रेशियो आ गया कि नहीं। It is equal to number of mole H two का और ओ टू का, पहले तो मास रेशियो दिया है, क्या दिया दो सौ चालीस ग्राम, यदि एच टू है तो ओ टू है सोलह सौ ग्राम, लेकिन ये तो मास का रेशियो क्वेश्चन में दिया है, आपको क्या चाहिए मोल का रेशियो। क्या करोगे, मोलर मास से डिवाइड कर देंगे, मोलर मास एच टू का दो और ओ टू का थर्टी टू, तो देखो भाई ये थर्टी टू, थर्टी टू, ये टू टू क्या हो गया, कैंसिल हो गया। यानी बेसिकली हम कह रहे हैं कि इधर भी मोलर मास, इधर भी मोलर मास, इधर भी मोलर मास, इधर मोलर मोलर मास से डिवाइड किया तो molar mass basically cancel out हो जा रहा है, यानी यहाँ पर बेसिकली आपका मास का रेशियो ही आ जा रहा है।
मोलर मास O2 का 32, मोलर मास H2 का 2 और इसका पावर n अपॉन टू। क्या इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं? बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। ये एकदम सिंप्लीफाई होकर के सॉल्व करोगे तो n का वैल्यू जो है ये हो जाएगा ना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, और ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, इधर से उधर सब, सब ऑलमोस्ट सारे कैंसिल होकर के मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूँ। इसको आप तुम सॉल्व करोगे तो n का जो वैल्यू है पाँच के बराबर आ जाएगा, यानी नंबर ऑफ स्टेप्स जो आया। अब ये कहोगे सर ये कैसे कैलकुलेट कर लिए? अब ये सिंपल मैथ्स अगर नहीं कर सकते तो IIT का प्रिपरेशन आप कैसे करोगे? तो ये तो बिल्कुल आना ही चाहिए, हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। तो n का वैल्यू यदि आपने कैलकुलेट करेंगे तो आपका वैल्यू आएगा फाइव, यानी नंबर ऑफ स्टेप्स हो गया पाँच, ये आंसर हो गया। पाँच स्टेप के बाद मास का रेशियो वहां से लेके यहां तक पहुंच जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन पूछता है।